देश के सबसे लंबे महासेतू जो कोशी नदी पर बनने जा रहा है जिसके निर्माण के लिए टेंडर भी हो गया है केंद्रिय परिवहन एवं राजमार्ग मंतराले ने 1286 करोड की लागत से बनने वाले इस महासेतू के निर्माण की सुईकिर्ती मिलते ही NHAI ने टेंडर कर दिया है इसमें सिर्फ पुल की लागत 984 करोड रुपे है सुपॉल और मदुबनी के बीच बनने वाले ये महासेतू साड़े तीन साल में बन कर तयार होगा भारतमाला प्रोजेक्ट के तहट मदुबनी से सहरसा के बीच बन रहे फोर लेन सड़क के एलाइनमेंट भी यह पुल है यह पुल सामडिक द्रिश्चिकोन से भी बहुत महतपूर है नेपाल, बांगादेश और भुटान के साथ उतरपूर्व के राज्यों को जोडने में यह कारगार सिध होगा इसके बन जाने के बाद बाग डोगरा एरपोर्ट पे जाना आना काफी असान हो जाएगा बारत माला प्रोजेक्ट पांच पैकेजों में बन रहा है इनी में से एक पैकेज में इस पुल का निर्मान भी हो रहा है इसके बनने के बाद मधुबनी और सुपॉल जिला मुख्याले की दूरी घटेगी इसके साथ इस सिलिगोडी यानि बंगाल से बिहार के कई जिलों में आना जाना भी आसान होगा